नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि केंद्रीय कर्मचारियों का दिल होगा गार्डन गार्डन, नौ हजार रुपये बढ़ेगी बेसिक सैलरी, डीए होगा पचास प्रतिशत। तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों केंद्रीय कर्मचारियों के लिए हर साल दो बार महंगाई भत्ते में इजाफा होता है, लेकिन ये इजाफा कितना होगा यह महंगाई के क्रम पर निर्भर करता है। दुनिया के कई देश इस वक्त महंगाई से जूझ रहे हैं। भारत में भी महंगाई का क्रम तेजी से ऊपर की तरफ बढ़ता दिख रहा है। देश के सेंट्रल बैंक की आशंका जता चुका है कि महंगाई काबू में नहीं आ रही, आने वाले दिनों में महंगाई की तेजी पकड़ने के आसार है। यही वजह है कि आरबीआई अपनी मौद्रिक नीति को समय से पहले नवंबर में करने जा रही है। बढ़ती महंगाई भले ही देश के लिए अच्छी नहीं, लेकिन महंगाई के अनुपात में केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाले भत्ते में इजाफा होना तय है। खैर महंगाई को अगर छोड़ दे तो कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ता आने वाले वक्त में सैलरी इंक्रीमेंट लेकर आ रहा है। दोस्तों हाल ही में केंद्रीय कर्मचारी के महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत का इजाफा हुआ है। यह इजाफा जुलाई 2022 से लागू हुआ। अब जनवरी 2023 से अगला महंगाई भत्ता लागू होना है। उम्मीद है कि अगला इजाफा भी चार प्रतिशत होगा। एक्सपर्ट की माने तो जिस तरह महंगाई के हालात हैं उससे साफ है कि आने वाले दिनों में महंगाई भत्ते में भी चार प्रतिशत की तेजी आएगी। अभी महंगाई दुनिया की तुलना में देश में काफ़ी कम है, लेकिन जनवरी 2023 तक तस्वीर कुछ और हो सकती है। ऐसे में चार प्रतिशत बढ़ने पर महंगाई भत्ता बयालीस प्रतिशत पर पहुंच जाएगा। दोस्तों महंगाई भत्ता का एक नियम है कि सरकार ने साल 2016 में जब सातवां वेतन आयोग लागू किया तो उस वक्त महंगाई भत्ते को शून्य कर दिया गया था। नियमों के मुताबिक महंगाई भत्ता जैसे ही 50 प्रतिशत तक पहुंचेगा उसे शून्य कर दिया जाएगा और 50 प्रतिशत के अनुसार जो भत्ता के रूप में पैसे मिलेंगे वो कर्मचारियों को जो मिल रहे हैं वो बेसिक सैलरी यानी न्यूनतम सैलरी में जोड़ दिए जाएंगे। तो दोस्तों मान लीजिए किसी कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये है तो उसे पचास प्रतिशत डीए का नौ हज़ार रुपये मिलेंगे, लेकिन पचास प्रतिशत डीए होने पर उसे बेसिक सैलरी में जोड़कर फिर से महंगाई भत्ता शून्य कर दिया जाएगा। दोस्तों जब भी नया वेतनमान लागू किया जाता है तो कर्मचारी को मिलने वाला डीए को मूल वेतन में जोड़ दिया जाता है।
यूँ तो नियम कर्मचारी को मिलने वाले शत प्रतिशत डीए को मूल वेतन में जोड़ना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता। वित्तीय स्थिति आड़े आ जाती है। हालाँकि साल 2016 में ऐसा किया गया था। इससे पहले 2006 में जब छठा वेतनमान आया तो उस समय पाँचवें वेतनमान में दिसंबर तक एक सौ सतासी प्रतिशत डीए मिल रहा था। पूरा डीए मूल वेतन में मर्ज कर दिया गया, इसलिए छठे वेतनमान का गुणांक एक दशमलव आठ सात था। जब नया वेतन बैंड और नया ग्रेड वेतन भी बनाया गया, लेकिन इसे देने में तीन साल लग गए। दोस्तों, साल 2006 में छठे वेतनमान के समय नए वेतनमान को 1 जनवरी 2006 से लागू किया गया था, लेकिन इसकी अधिकतम अधिसूचना 24 मार्च 2009 को जारी कर दी गई थी। इस देरी की वजह से सरकार को उनतालीस से बयालीस महीने का डीए एरियर तीन किस्तों में तीन वित्तीय वर्ष 2008 9, 2009 10 और 2010 11 में भुगतान किया गया। नया पे स्केल भी बनाया गया। पांचवा वेतनमान में 8000 से लेकर 13,500 वाले वेतनमान में 8000 पर एक सौ छियासी प्रतिशत डीए चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये होता था। इसलिए दोनों को जोड़ने पर कुल वेतन बाईस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये हुआ। छठे वेतनमान में इसका समकक्ष वेतनमान पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर उनतालीस हज़ार सौ प्लस पाँच हज़ार चार सौ ग्रेड पे निर्धारित किया गया। छठे वेतनमान में यह वेतन पंद्रह हज़ार छः सौ पाँच हज़ार चार सौ प्लस करने पर इक्कीस हज़ार और उस पर एक जनवरी 2009 को सोलह प्रतिशत डीए दो हज़ार दो सौ छब्बीस जोड़ने पर कुल वेतन तेईस हज़ार दो सौ छब्बीस रुपये तय किया गया। चौथे वेतन आयोग की सिफारिश उन्नीस सौ छियासी, पाँचवें की उन्नीस सौ छियानवे, छठे की दो हज़ार छः में लागू किया गया और सातवें कमीशन की सिफारिश जनवरी 2016 में लागू हुआ। दोस्तों, हाउस रेंट अलाउंस में भी अगला रिवीजन तीन प्रतिशत का होगा। अधिकतम मौजूदा दर सत्ताईस प्रतिशत से बढ़कर एच आर ए तीस प्रतिशत हो जाएगा, लेकिन यह तभी होगा जब महँगाई भत्ता पचास प्रतिशत के पार हो जाएगा। मेमोरेंडम में मुताबिक डीए के पचास प्रतिशत क्रॉस होने पर एच आर ए तीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, दस प्रतिशत हो जाएगा। हाउस रेंट अलाउंस की category X Y Z class शहरों के हिसाब से है। जो केंद्रीय कर्मचारी एक्स कैटेगरी में आते हैं उन्हें सत्ताईस प्रतिशत एच आर ए मिल रहा है, जो पचास प्रतिशत डी ए होने पर तीस प्रतिशत हो जाएगा। वही वाई क्लास वालों के लिए यह अठारह प्रतिशत से बढ़कर बीस प्रतिशत हो जाएगा और जेड क्लास वालों के लिए नौ प्रतिशत से बढ़कर दस प्रतिशत हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।